दोस्तों नमस्कार। दोस्तों इस वीडियो में हम केला जो फल है उसके गुण, धर्म, लाभ, तासीर आदि के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों पका केला जो शीत वीर्य यानी ठंडी तासीर वाला होता है, यही नहीं पचने में भारी, कफ को बढ़ाने वाला, वात पित्त को कम करने वाला, शरीर में बल, शक्ति, वीर्य, मांस की खूब वृद्धि करने वाला होता है। दोस्तों केला अधिक खाने से पेट में भारीपन हो जाता है तथा पाचन तंत्र पर लोड पड़ता है, लेकिन अगर केले फल के साथ इलायची या इलायची चूर्ण का प्रयोग किया जाए तो यह हानि नहीं करता। दोस्तों केले के फायदों की बात करें तो केला क्यों खास है, क्यों गुणकारी है की बात करें तो केला जो फल है वो ढेरों रासायनिक तत्वों का खजाना होता है, जिसमें पके केले में प्रोटीन, वसा, carbohydrate, vitamin B, vitamin C खूब पाए जाते हैं। वहीं खनिज लवणों में calcium, iron, potassium, magnesium, sodium तथा फास्फोरस की भरपूर मात्रा होती है। यही नहीं, पके केले में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स तत्व की ढेर मात्रा पाई जाती है। दोस्तों खास बात यह है कि पके केले में एक रसायन एमिलेस्टेट पाया जाता है, जिसके कारण पके केले में मन को भाने वाली खुशबू आने लगती है। इसमें शुगर की भी भरपूर मात्रा होती है, जो कच्ची अवस्था के कार्बोहाइड्रेट के मुख्य स्टार्च के शर्करा में बदलने के कारण खूब मिठास उत्पन्न हो जाती है। दोस्तों केले के फायदों की बात करें तो शरीर की जलन, फालतू गर्मी, गर्भाशय के रोगों, बार बार प्यास लगना, पथरी रोग, सूखी खांसी, आंतों की सूजन, संक्रमण, इन्फेक्शन आदि का नाश करने में केला जो फल है वो गुणकारी है। दोस्तों यही नहीं, पके केले के जो कब्ज को तोड़कर मल को साफ लाने में भी यह गुणकारी है, लाभकारी है। पके केले बच्चों, बुजुर्गों, स्त्रियों, गर्भवती स्त्रियों, युवाओं व पुरुषों सभी के लिए उत्तम आहार भोजन होता है। तभी तो हजारों उत्पाद आज बाजारों में भरे पड़े हैं जिनमें केले का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों पके kele ke gun इतने हैं कि यह कुपोषण की समस्या का भी नाश करने की मुख्य जो है फल है। दोस्तों यह शक्ति क्रांति प्रदान करने वाला भी नायाब फल है। जिन स्त्रियों की योनि से स्राव यानी पानी, गाढ़ापन, चिकना पदार्थ बहता रहता है, उन्हें भी यह लाभ पहुंचाता है और अनावश्यक पानी को रोकने में सक्षम है। जिन युवतियों के स्तन सुडोल, बड़े, गोल नहीं हैं, इन इसके प्रयोग से उन्हें अच्छा लाभ मिलता है, क्योंकि आवश्यक तत्वों की पूर्ति हो जाती है, कुपोषण का नाश हो जाता है।
तभी तो शारीरिक तंत्र ताकतवर बन जाता है तथा तेजी से विकास कार्य होने लगते हैं। जिन युवाओं, पुरुषों, बच्चों का वजन नहीं बढ़ता है, जो कमजोर हैं, पतले हैं, उन्हें रोज दूध केला खाना लाभकारी होता है। यह शीघ्र मांस तत्व की वृद्धि करके वजन को बढ़ाने में गुणकारी है। दोस्तों, तीन चार पके केले खाने से शरीर की हड्डियां मजबूत बनती हैं तथा शक्ति बढ़ जाती है। अतः दोपहर के समय खाना खाने के बाद पके केले खाने से जो है लाभ मिलता है। दोस्तों, विद्वानों का मत है कि केला फल खाने से उच्च रक्तचाप में भी लाभ मिलता है और उच्च रक्तचाप नियंत्रित रहने लगता है। दोस्तों, केला तथा दूध दोनों पूर्ण आहार यानी कंप्लीट फूड माने जाते हैं। अतः सेक बनाकर भी प्रयोग किया जाता है, जिससे कमजोर, दुबले पतले बच्चों, रोगियों को खूब शक्ति मिलती है। कहते हैं भूलवश मिट्टी, पत्थर, पैसा आदि निगल लिया जाए तो पके केले खाने से आंतों को हानि होने की संभावना कम हो जाती है तथा हानिकारक पदार्थ मल के साथ निकल जाते हैं, क्योंकि वह केले फल के साथ चिपक कर बाहर निकल जाते हैं। इस प्रकार केले का जो पका फल है अपने गुणों के कारण खूब गुणकारी, खूब विख्यात है, खूब लाभकारी है। तो दोस्तों, जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगली वीडियो में केले के बारे में और अधिक जानकारी लेकर हाजिर होते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।